Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज फिर एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ आपके साथ। तो ये देखिए, आप देख सकते हो बथुआ लिया हुआ है मैंने। बथुआ मैंने अच्छे से धो लिया है, दो तीन बार आपको धो लेना है क्योंकि मिट्टी में रहता है तो ये मिट्टी लगी हुई बहुत ज़्यादा रहती है इसमें, तो इसको अच्छे से एक बार दो तीन बार धो लेना है। उसके बाद में आपको इसकी रेसिपी बनाना स्टार्ट करना है। तो इसकी आप कई तरह की रेसिपी बना सकते हो, जैसे bathuye ka raita हो, पराठे हो, सब्जी हो, तो कई रेसिपी इसकी बन जाती है। तो देखिए, ये मैंने बथुआ अच्छे से धो रखा है। इसकी आप पत्तियाँ पत्तियाँ भी ले सकते हो यदि, और यदि इसकी डंडी थोड़ी कच्ची हो तो उसको भी आप ले सकते हो। इसकी डंडी थोड़ी हार्ड होती है तो जहाँ से कच्ची हो वहाँ से तोड़िए, ज़्यादा हार्ड आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है। तो ये मैंने इस तरह की थोड़ी डंडी कच्ची ली है और पत्तियाँ ली है और मैं इसमें डाल रही हूँ, इसको कुकर में डाल रही हूँ। तो कुकर में डाल देना है, इसको उबाल लेना है। तो मैं इसकी रेसिपी बना रही हूँ, तो पूरी आप वीडियो देखिएगा कि मैं इसकी क्या रेसिपी बना रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो हमारे राजस्थान में इसको बहुत यूज किया जाता है, सर्दियों में ही ज़्यादातर मिलता है, सर्दियों की ही खास रेसिपी है। और तो देख सकते हो इसमें मैंने डाल दिया करीबन एक गिलास पानी, एक गिलास पानी डाल दिया है और इसको ढक के गैस पर रख दिया है करीबन पाँच मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं रखना है। पाँच मिनट में उबल के रेडी हो जाएगा बथुआ। तो ये पाँच मिनट हो गया है और पाँच मिनट में ये उबल के रेडी हो गया है, आप देख सकते हो। और ये इस तरह से उबाल लेना आपको, तो ये पाँच मिनट में उबल जाता है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो ये मैंने उबाल लिया और इसको, इसका पानी अलग कर लिया है। अब इसको क्या करना है, पाँच मिनट के में ये ठंडा हो जाएगा, उसको फैला लेना है अच्छे से। और फैलाने के बाद में इसको ठंडा होने के बाद में इसका आगे का प्रोसेस करना है। तो ये हमारा बिल्कुल बथुआ उबाल लिया है और इसको हम फैला लेंगे। फैलाने के बाद में ही इसके आगे की रेसिपी बनाएंगे। तो आप इस रेसिपी को आप सिलपट्टे पे भी बना सकते हो। गांव में ज़्यादातर सिलपट्टे पे ही बनाते हैं, जैसे वो पत्थर का होता है ना, उस पर बना सकते हो। मैं ग्राइंडर जार यूज लूँगी, पर पत्थर के जो टेस्ट होता है वो ग्राइंडर जार में नहीं आता है, पर मेरे पास सिलपट्टा नहीं है तो मैं ग्राइंडर जार में ही बना के बताऊंगी आपको। तो मार्केट में ज़्यादातर सिलपट्टे के हर कोई के पास नहीं होता है, ग्राइंडर जार हर कोई के पास होते हैं। तो इस तरह से आप ग्राइंडर जार में भी बना सकते हो। तो मैंने इसमें डाल लिया है ग्राइंडर जार में इसको, ये ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद में हमें इसको बनाना है। अब इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च। हरी मिर्च करीबन मैंने दो ली है, तो दो हरी मिर्च को कट कर लेना है उससे, और ज़्यादा तीखी नहीं थी इसलिए मैंने दो डाली है। और इसमें डाल दूँगी लहसुन। लहसुन करीबन मैंने दस कलियाँ ली है, तो लहसुन ज़रूर ऐड करें, लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसमें लहसुन डाल लीजिएगा, मैंने लहसुन डाल लिया है। अब मैं ग्राइंडर जार में इसको थोड़ा सा पानी डाल के पीस लूँगी। तो मैंने पानी डाल के थोड़ा सा डाला, ज़्यादा नहीं डाला है, तो इसको पीस लिया है। तो इसको पीसना बिल्कुल बारीक नहीं है, पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा रखना है इसको। तो इतना ही मैंने पीसा है, दरदरा रखा है, बिल्कुल बारीक पेस्ट इसका बिल्कुल भी नहीं बनाना है, क्योंकि उसके बाद में ही इसका टेस्ट अच्छा आएगा। ज़्यादा बारीक पेस्ट इसका बिल्कुल नहीं बनाना है। तो इस तरह का पीस लेना आपको, मैं दिखाती हूँ इसका टेक्सचर किस तरह का होना चाहिए। तो ये आप, आपको हाथ लगा के मैं दिखाऊंगी इसका टेक्सचर किस तरह का होना चाहिए।
तो आप देखिए, ये मैं उंगली में आपको डाल के दिखाती हूँ। इस तरह का टेक्सचर होना चाहिए, ये बिल्कुल आपको पेस्ट नहीं बनाना है इसका, इस तरह का होना चाहिए, इतना ही पीसना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं पीसना है इसको। तो सिलपट्टे पे भी आप पीसो तो इतना ही रखना है। तो ये देखिए बथुआ हमारा बिल्कुल पिस चुका है और इसमें आप चाहो तो लाल मिर्च भी डाल सकते हो, जैसे साबुत लाल मिर्च आती है ना, वो डाल के पी सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब ये देखिए मैंने दही ले रखा था, तो दही फेंट लिया था, फेंटने के बाद में ही इसमें डालना है। तो अच्छे से दही फेंट लेना है, उसके बाद में ही बथुए का जो हमने पेस्ट बनाया है वो डाल देना है इसमें। तो पूरा पेस्ट हमें इसमें डाल देना है। तो इसका हम बना रहे हैं raita, बहुत ही टेस्टी लगता है। और राजस्थान में किस तरह से बनाया जाता है, ये एक फेमस है राजस्थान का raita. तो राजस्थान का raita मान लीजिए, राजस्थान में ही ज़्यादातर बनाते हैं बथुए का raita. तो ये बथुए का raita जैसे मक्के की रोटी, बाजरे की रोटी के साथ खा के देखिएगा, इतना टेस्टी लगता है, बिल्कुल यम्मी यम्मी, बहुत ही टेस्टी raita बनता है ये वाला। तो हमारे राजस्थान में इस तरह से ही बनाते हैं। कई जगह तड़का लगाते हैं, तड़का भी लगाते हैं, पर तड़का भी आप लगा सकते हो इसमें, हींग का, राई का तड़का लगा के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा raita. और यदि आप इसमें तड़का भी ना लगाओगे ना तो उससे उससे के बाद में भी बहुत ही टेस्टी लगता है इसका raita, बहुत ही यम्मी लगता है। और बाजरे रोटी और मक्के की रोटी के साथ खा के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी raita लगने वाला है आपको ये। और इसमें मैंने डाल दिया है मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च थोड़ी डालनी है, बिल्कुल मैंने थोड़ी डाली, आधे चम्मच से भी कम डाली है। और इसमें आप डाल देंगे नमक। नमक सफ़ेद वाला नमक डाल रही हूँ मैं इसमें, सफ़ेद काला नमक दोनों भी डाल सकते हो आप, पर मैं इसमें चाट मसाला ऐड करूँगी, इसलिए मैंने काला नमक इसमें नहीं डालूँगी, वाइट नमक इसमें डाला है मैंने। तो ये दो सफ़ेद नमक डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर डाल दिए मैंने। अब मैं इसमें डालूँगी चाट मसाला। चाट मसाला ऐड करो तो आप काला नमक ना डालें, और यदि काला नमक डाल रहे हो तो चाट मसाला ना डालें, दोनों में से एक चीज़ डाल सकते हो। तो ये मैंने डाल दिया है, अब इनको अच्छे से मिला लूँगी मैं। तो ये वाले मसाले बहुत ही आसानी से हमारे पास होते हैं और ये raita बहुत ही टेस्टी बनता है। इतने से ही मसाले, ज़्यादा मसाले कोई डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही टेस्टी raita बनता है। और वो हमारे राजस्थान का ही फेमस raita है, बथुए का raita. तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ जो धनिया और जीरे का सिका हुआ भुना हुआ पाउडर डाल रही हूँ। आपके पास ये ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। तो ये मैंने डाल दिया है। तो ये पूरे मसाले इसमें डल चुके हैं। अब कुछ भी नहीं डालना है, बस इसको अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें कुछ भी नहीं डालना है, इतने ही मसाले डलते हैं इसके अंदर। तो ये हमारा raita बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। तो raita अब मैं इसमें डालूँगी बाउल्स में। आप इसमें तड़का दे सकते हो, मैं इसमें तड़का नहीं दे रही हूँ, बिना तड़का के ही बना रही हूँ अब की बार। और इसमें तड़का दोगे तो और भी अच्छा टेस्ट आने वाला है, पर बिना तड़के के भी बहुत ही टेस्टी लगता है raita. तो हमारा raita बिल्कुल बन गया है, मैंने गार्निश कर दिया है धनिया पत्ती से। तो ये धनिया पत्ती से इसलिए क्या है, दिखने में अच्छा लगे।
तो ये हमारा raita बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। हमारा raita बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी में। Okay bye friend.